हेलो एब्रीवान मैं नीरेद मिश्रा और आप देख रहे हैं NKM Menture आज की क्लास में हम चैप्टर 23 को रिवार्ज करने वाले हैं जो की बात करता है एडवांस रोलिंग की इससे पहले मैंने 1222 चैप्टर अल्रेडी अप्लोड कर दी हैं जिसको आप मेरे चैनल के प्ले लिस् दीटर्स वहां से मिल जाएगा तो उसे जॉइन कर लिए ताकि जो भी फॉर्दर अपडेट्स हैं और जो नोट्स हैं वहां पर मिल जाएंगे इसके बाद जो इलेक्टिव नोट का पेपर है उसके जो क्विक सम्मरी आने वाले हैं और इंडार्ट टेक्स के अप्वार्स जितने भी चक्टर कंप्रीट हो जाएंगे उसके भी में च्छोटे च्छोटे वीडियो ताकि आपको एक्जाम के टाइम में फटाफट साब प्रोविजन को रेटेन करते हैं मैं हल्प मिले वह अप्लोड कर दो और आप जैसे जैसे कमेंट कर रहे हैं कुछ इसमें इंप् परपस के लिए जा रहे हैं ताकि आप आईसे की स्टडी मैटीरियल को देख करके सामने फटा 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 उसको गो थू करके एंटार कॉंसेप्ट को रीकॉल कर सकें दूसरी बात मेरा क्लास है इसमें साथ 19 है उसकी 40 मिनिट के बाद कुछ वीडियो ब्लर हो गई है वह ट वीडियो को ऐसे ही देख लीजिए दो से आप उसको कंप्लिक कर पाएंगे और प्रूब्मेंट है कुछ आपको डॉट्स है तो मेरे इस वीडियो के नीचे ही या फिर जैसा भी अगले वीडियो का आता है उसमें प्लोट करते हैं चोटा साथ है एडवांस रूलिंग इंक कि इनको मिलता था इनको मिलता था कि जो बाहर के मतलब और आते हैं तो इंडिया गंदर उनको यह पता नहीं था उनको कुछ चीजों को क्लेरिफिकेशन के लिए एडवांस रूलिंग को सट आया था ठीक है अब GST के जिसको कैसे अप्लाइ करना है वो देखते हैं इस देफिनिशन आप सच टर्म तो मतलब कौन तो अप्लिकेंट होंगे यह पता यह एंगे इस में कौन सी कहां पर अप्लिकेशन करनी पड़ेगी कौन सी अथोर्टी होंगी और अप्लेट अथोर्टी इस परपस के लिए कहा गया होगा वो सब हम इस चप्रम पड़ेंगे तो चलो पड़ा पड़ेंट से स्टार्ट कर लेते हैं आपम पर पड़ेंन का रोल का है एंट है अ एंधंस प्लेकेंट अपलände के बाड़ें पलेकार प 정 que택 कहा ख Вас वोग को पड़ेंगे जा या प्लेकेंट की ऐस्था म हाथ है को अपला जंए अपलेकेंट और अपलेंट अपलेंख कै तो Old करेंक आर द क्यालकाइ रादर इत्व का रुरेंद्ग थक्था सेक्षी जतालोलम्टि के साल द्वार सक्र्णा खर्सर fattoलिए इत दीर cr इत्वोर्ण स का MR with the tax administration, a legally constituted body called Authority for Advanced Ruling that is AAR, Authority for Advanced Ruling can give a binding ruling to the applicant who is registered taxable person or is desirious to be registered, मतलब the registered person को भी दे सकता है, और जो चाहता है कि registered हो जाए, उसको भी दे सकता है, यह जो रजिस्टर नहीं है, चाह रहा है ना भी, तो उसको भी Advanced Ruling मिल सकते है, the Advanced Ruling given by the Authority can be appealed before an Appellate Authority for Advanced Ruling, that is AAR, Appellate for Authority, Appellate Authority for Advanced Ruling, ठीक है, there are timeline prescribed for the passing order by the AAR and by the People AR, ठीक है, तो बिसिकली भी यह अपिले जूर गया है, उसको आगे, एपिल for the Advanced Ruling, यह Authority for Advanced Ruling, एपिले अपिले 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 पर दावांस रुलीं, ठीक है, तो इनके timeline कैसे कैसे है, provide the certainty, the broad objective for the setting of mechanism of Advanced Ruling are, provide the certainty in the tax liability in advance, in relation to the activity proposed to be undertaken by the applicant, attract the foreign direct investment, that is FDI, by ensuring the certainty in taxation aspect of the transactions, reduce the litigation, pronounce the ruling expense, reduce in the transparent and inexpensive manner, तो पूरा क्रक्स, पूरी कहानी कथा कासार क्या है, यह है कि Advanced Ruling जो मिलती है, वो Authority for Advanced Ruling से मिलती है, उसके लिए एक particular timeline से मिलती है, दूसरी बात, उसके Advanced Ruling के आगे आप खिलाब आप अपील कर सकते हैं, उसके लिए आपको Appellate for Advanced, Appellate Authority of Advanced Ruling, इनके पास जाना पड़ेगा इनको ट्रिपल आर बोल सकते हैं, और पहले वाले को डबल आर, ठीक है, तो इनके पास जाना पड़े, अच्छा, इसकी जरूत क् आपड़ी की बाद में अगर जैसे लगता है कि लोग में कोई टकराव है, मतलब हम interpretation कुछ और निकाल रहे हैं, लोग कुछ और हो सकता है, तो हम उसको clarify करना चाहरे हैं, ताकि future में वो dispute ना हो, हमने कुछ और समझ करके accordingly अपना compliance कर ली है, लेकिन बाद में department कुछ और मान कर किस किस पे, assessi पे भी और department पे भी, ठीक है, अग कुछ definition है, वो हम खटाबट लेक लेते हैं, advanced ruling means the decision provided by the authority for the appellate authority to an applicant on matter on questions specified in subsection 2 of section 97 and subsection 1 of section 100 in relation to supply of goods or service and both being undertaken or proposed to be undertaken for the applicant, तो advanced ruling जो section 97 and 100 में बताया गए है, उनके लिए मिलता है, appellate authority क्या है, वो हम आगे पढ़ेंगे, 97 को नीचे है ना, उसको हम पढ़ेंगे, क्या है क्या है, appellate authority होता है, appellate authority means the appellate authority for advanced ruling referred in section 99, जो कि 99 में कहा गया है, वो भी हम पढ़ेंगे, applicant means the person registered or desired to be obtained registration under this act, application means an application made to the authority under subsection 1 of section 97, authority means an authority for advanced ruling referring section 96, अभी सारे को refer कर दिया है, इसने definition में, तो हम उनको उन-उन sections के concern area में जाके पढ़ते हैं, तो चलो, सबसे पहला section हमारे सामने आता है, section 97, जो कि कहता है, question, question for which advanced ruling can be short, question for the advanced ruling can be short, तो कौन से वो questions है, जिसके लिए आप advanced ruling ले सकते हों, ठीक है? तो इसको हम पढ़ते हैं, section 97, बात करता है, question for which advanced ruling can be short, तो कौन-कौन से question है, जिसके उपर advanced ruling ले जा सकती है, तो पहला वाला question है, classification of any goods or service or both, classification किस तरकी होगी, उसके उपर आप advanced ruling ले सकते हैं, second कहता है, applicability of the notification issued under the provision of CGSTF, application of the notification issued under the provision of CGSTF, तो प्रोवीजन, अगर सीचे चेकन रेशो होगा है, तो उसको किस तरीके से, उसका application होगा, उसके भी आप advanced ruling ले सकते हैं, determination of the time and value of supply of goods or service or both, determination of the time or value of supply and service or both, admissibility of the input tax credit, admissibility of input tax credit of the tax paid or deemed have been paid, determination of the liability to pay tax on any goods or service or both, whether applicant is required to be registered and next one is whether any particular thing turned by the applicant with respect to any goods or service or both, amount to or result in specific, result in supply of goods or service or both, within the meaning of that term, तो यह कुल मिलाकर के जो हैं, छे साथ तरीके के साथ points हैं, जिन में आप advanced ruling ले सकते हैं, तो पहला तो यह हैं आपकी किसी goods की classification के लिए, दूसरा है time of notification की applicability के बारे में, तीसरा है time और value of supply के बारे में चौता है, आपकी liability determination करने के बारे में पांच बारे में हैं, आपका जो registration की requirement है या नहीं है, इसके बारे में कर सकते हो, ठीक है, और classification of goods के बारे में, जो भी particular thing done by the applicant with respect to any course of services, बहुत amount to result, मतलब कोई अगर action लिया है, सब कुसने person ने, तो वो क्या उस्पे tax की payability बनेगी या नहीं उसके बारे में, आचा कौन-कौन से matters for advanced rules नहीं सकते हैं, तो किसके इस प्लेसरा के दोनों ही important है वैसे तो, लेकिन objective tax के लिए यह ज़्यादा important है कि matter which cannot be question before AAR, कौन-कौन से question जो हम AAR case समख रस्त हो नहीं कर सकते हैं, question नहीं कर सकते हैं, तो पहला है कि अगर आपका जो preceding है, already pending है, proceeding in case of applicant, question already pending in any proceeding in the case of applicant, question already decided in any proceeding in the case of applicant, या तो proceeding pending है, या तो फिर case already decide हो गया है, इन दोने ही case में हम advance ruling नहीं ले सकते हैं, उसके बाद माला जो section है, authority for the advance ruling, that is AAR and the appellate authority for advance ruling, triple AAR, यह section 96-99 कहता है, क्या बात करता है, the authority for advance ruling, constituted under the provision of state goods and service tax act or union territory at UDF, shall be deemed to be the authority for the advance ruling in respect of that state or union territory under the CGSTF 2017, जो भी उस state के रुपने डिसाइर के गहांगे उही मायनेंगे, उन state वाले, the government shall appoint officer not below the rank of the joint commissioner as a member of authority for the advance ruling, next, the appellate authority for advance ruling, constituted under the provision of state and service tax act or union territory goods and service tax act, shall be deemed to be the appellate authority in respect of the state or unity, thus it can be seen that both the authority for advance ruling and the appellate authority for advance ruling is constituted under the respective state annuity, and not the central left, this would mean that ruling given by the AR and AAAR will be applicable only within the jurisdiction of the concerned state or UT, it is also for this reason that question on determination of the place of supply cannot be raised with the AAR and AAAR, this is also for the reason that question of determination of place of supply, place of supply के बारे में आप AAR और AAAR में नहीं चाकरके नहीं कर सकते हो, क्या reason है इसका क्योंकि इसका उसी jurisdiction में applicable होता है, उसके बाद हमारा अगला section बात करता है procedure for obtaining advance ruling under section 96, procedure for obtaining advance ruling under section 98, 8, the applicant desirous to obtain the advance ruling should make the application application to the AAR in prescribed form and manner and shall be accompanied by the fees of the 5000, तो पाँजर पाइफीज के साथ application देनी है, 9, upon receipt of the application, the AAR shall send a copy of the application to the concerned officer and if necessary call for all the relevant record from the concerned officer, the relevant record called by the AAR shall be returned to the concerned officer as soon as possible, the AAR may then examine the application along with the record and may also hear the applicant, thereafter he shall be, he shall, thereafter he will pass an order either admitting or rejecting the application, ठीक है, तो पहले तो किया है कि fees के साथ application आएगा, application के विसी बनने के बाद बाद जो AAR है उसको देखेगा और उसमें relevant record नहुआ सकता है, उसके बाद वो accept करेगा, या फिर admission या फिर rejection का order pass करेगा, अपर्चुटियों के अंदर उसको रूलिंग प्रणाउस करना पड़ेगा, इन knapp bit लिए ज बनार किया औरीजन विए देखेगा, उसको प्रिक्स, और विए ज्यभ करेगा, विए लिए एपतिछ खीकिन के फिरेpenट में पंक्राबू की बननने का उसके फिर जाफ एसे दिए cry. ऑसे इन cuts that the law ब्रूलिंग जलने का, ग्रट में बने का,bon बीए, तो पॉइंट तो पॉइंट तो पॉइंट रेफर किया जाएगा अगले मैंच को और उसमें कोई डिफरेंस होगा तो फिर मैजॉर्टी बैसिस पर हो डिसाइड किया जाएगा यह हमारा 98 सेक्शन हतम हुआ है उसके बाद हम बात कर लेते हैं सेक्शन 100 की और 101 की आप़ी wedi कर फिया अपने खार का अगर आपकर अपिकेंट है रि出 अ इन अ पालेडेगे तो न पील हुआ है च्छाय को और अपिकेंट तो इंहा the decision of the appellate authority is also treated as the advance ruling okay any appeal must be filed within 30 days from the receipt of the advance ruling the appeal authority the appellate authority may allow for the additional 30 day for filing an appeal if it is satisfied that there was sufficient cause for the delay the appeal has been the appeal has to be prescribed from and has to be verified in the prescribed manner an appeal has to be filed by the applicant along with the fees of 10 000 rupees however if the concerned officer or jurisdiction officer is agreed by the decision of the triple ar sorry decision of the aar then no fees is required to be paid next kata has the appellate authority must pass an order after hearing the parties to the appeal within a period of 90 days of the filing of an appeal if the member of triple a are differ on any point referred in referred to in appeal it shall be deemed that no advance ruling is issued in respect of the question under the appeal the set authority can either confirm or modify ruling to basically muddeh ki baat yeh hai ki wo 30 dynon ke in-durr aapko appeal karnei padegi chaayya department chaayya dousra applicant hai hai greev party ko appeal karnei padegi 30 dynon ke in-durr 1,000 rupees fees lak jayegi or admit karnei kis prakara ke decision dee saakta hai 90 days ke in-durr wo joh hai party joh triple aar wo decision dee gaga dhono party ko sunnye ke baad ex-certificate issue karnega johi speaking hooga order thikki kya usko accept kar saakta hai or joh puranen waale joh hai usko repeat kar saakta hai thikki kya kya pir usko modify bhi kiya ja sakta hai thikki kya kata hai the law given gives the power to the aar and triple aar to amend their order to rectify any mistake apparent from the record within the period of six months from the date of order such mistake may be noticed by the authority on its own record on accord or may be bought to bought to it notice by the applicant or concerned jurisdiction तो आप जो भी operate from record है ना तो वो जो नहीं party 6 मेने के अंदर rectify कर सकते हैं if the rectification has the effect of enhancing the tax liability or reducing the quantum of the input tax credit the applicant must be here before the order pass तो opportunity being hurt दिया ना पड़ेगा उसके बाद ही वो order comment कर सकते हैं अगर ऐसा लगता है कि text जो है covered उस पर जा रहा है party मतलब text पर जा रहा है section 103 क्या कहता है applicability of the advanced ruling and advanced ruling pronounced by the aar and triple aar shall be binding only on the applicant यह बहुत अच्छे ध्यान रखना है कि question आ सकता है कि वो फ्लान आदमे पर aar हो गया तो क्या यह दूसरे वाले आदमें भी बाद नहीं जिसको aar मिला है वो उसी पर binding होता है advanced ruling जिस पर मिला है उसी पर binding होता है ठीक है an advanced ruling is not applicable to similarly placed other taxable person in the state it is only limited to the person who has applied for advanced ruling the law does not provide for a fixed time period for which the ruling shall apply instead it has been provided that advanced ruling shall be binding till the period when the law fact or circumstances supporting the original advanced ruling has not been had not changed ठीक है तब तब तक सबोट करेंगे जब तक की original advanced ruling चीज़ना हो ठीक है अगला बात करता है section 104 कहता है advanced ruling to be void in certain circumstances which cases में advanced ruling void माना जाते है कोई कोंसे cases है section 104 state the circumstances under which the ruling would be considered as a void and hence would lose its binding value if the authority aar and appellate authority find that the advanced ruling pronounce has been obtained by the applicant applicant or appelliant by the fraud or suppression of the material fact or misrepresentation of the fact it may by order declare such ruling to be void of an issue consequently बतला अगर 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 आपने अगर आपने अगर आपने रूलिग लिया है तोसको fraud बुवोज को नल और अगर आपने चाहा आपने जागा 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 जो नल और आपने जागा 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 जा ले consequently all the provision of the cgst act shall apply to the applicant as if such advanced ruling has never been made but excluding the period when advanced ruling was given and up to the period when the order declaring it to be void is issued an order declaring advanced ruling to be void can be passed only after hearing the applicant या फिर अपील है नेक्स कहता है copy of the order so made shall be sent to the applicant the concerned officer and the jurisdiction officer तो उनको अपने जो भी jurisdiction officer उनको copy इसका बेस दिया जाएगा ठीक है उसके बाद मारा next point कहता है section 105-106 105 और 106 यह कहता है power and procedure power and procedure for AAR and AAAA both the AAR and AAAA weathered the power of the civil court under the code of civil procedure 908 for discovery and inspection and forcing the attendance of the person examining him on both issuing the commissioning and the compiling for addiction of the books of account or record both the authority are deemed to be civil court for the purpose of section 195 of the code of criminal procedure both the authority are however not treated as civil court for the purpose any proceeding for the authority shall be deemed to be the judicial proceeding under section 193 and 228 for the purpose of 196 of the Indian Penal Court 2680 1860 तो इस तरीके से जो है है advance rolling हमारा quick summary 10 points है ना हम सारे 10 points को करेंगे तो सलिए पहला point हमारा introduction का था जो कि बात कर रहा था कि आड़ान्स रोलिंग क्यों के आगया है तो इसमें स्ट्रेक्शन 97 में हमने पढ़ा था कि कौन-कौन सी question है जिससे इस पे आपको advance rolling मिल सकती है तो पहला तो यह हमने पढ़ा था वी taxable value के बारे में मिल सकती है या tax place के बारे में classification of goods or service के बारे मिल सकती है और अगर कोई notification इशू हुआ ऐसी जैस्टी करना था तो उसके बारे में आप पूछ सकते हैं आप time of supply की बात कर रहा हूं प्लेस प्लाई की बात नहीं कर रहा हूं time of supply और value of supply ठीक है इनके बारे में बात कर सकते हैं या फिर admissibility क्या admit होगा या नहीं होगा input tax credit उसके बारे में आप बात कर सकते हैं determination of tax liability क्या पूछ सकते हैं क्या applicant required registered होने के लिए तो उसके बारे में पूछ सकते हैं या कोई particular thing जो भी वह कर रहा है तो क्या वह taxable होगा या नहीं होगा तो इन बद्द पर 97 बता रहा था जिसमें जो अथोरिटी के बारे बदा था कि कर सकते हो अगर अगर हो तो उसके बाद यह हमारा 97 था नहीं 97 था 99 था 99 क्या कह रहा था कि कैसे कैसे बने हुए और कहां का कर सकते हैं ठीक है उसके बाद कर सकते हैं आपकी जो बातों को सुना जाएगा उसके बाद इसको डिया जाएगा ठीक है और फर्दर वह भी मतलब रिटन में होगा अलगला जगपे मतलब भेज दे जाएगा अपील कर सकते हैं आप सेक्शन 100 और 101 के अंदर में क्या है कि 30 जनों के अंदर आपको अपील कर कि इसमें 10,000 रुपे की फीज है तो अपील करने के लिए आपको 10,000 रुपे की देनी पड़ेगी 30 जनों के अंदर अपील के अंदर आपको उसका रूलिंग मिल जाएगा आपको डिसन मिल जाएगा यस या नों का जो भी है और वो सारे कॉपील है को बेज देंगी हमारा 100 और 100 और 101 था 102 में हमने रेक्टिफिकेशन की बढ़ा था जो इसके बारे में बात के थी हमने इस 103 के अंदर एडवांस रूलिंग के अप्लिकेबिटी उसी बदने पर है जिसको वह जिस पर लागू होता है ठीक है उसके बाद एक सब तब तक लागू हो जबता है कोई सारे केस में हो सकता है और अगर अगर इसा प्रोविजिन निकाल दिया तो इसके समय हो सकता है तो यह हमने कुछ पढ़े थे उसके बाद हमने 106 में पढ़ा था पावर प्रसीजर उसी तरीके से जैसा कोड़ा प्रसीजर है उसके कोड़िंग ही सेम है अब कॉश्चन देख लात इसके बेगार गनाहा नहीं चरना है जाना ओड़े सकते हैं यह मतलब नहीं मतलब हो नहीं के लिए प्रवाइब कर सकते हैं कि अगर कोई विए और से लिए कि जिसे लिटिकिशन पर वॉइल किया सके और यह जीपर वेर बिस ओल देश्वल डिस्पूट है और उसके बाद यह दिपार्टमेंट और वैंडिंग होता है इसे अफ्टी एक्टाइब इस के लिए हमने लांच हुआ है। फिल्टा अडेवास रूलिंग थे अपलाई कर थे यह जिस ने अपलाई के था वो उप्डाई नहीं होता है। तो इसका fix time नहीं है लेकिंग जब तक मान लेंगे जब तक की अगर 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 शुट तक कर सकते हैं तो यह कुछ का सरक्मस्टांसी तो आपका इस प्रकार से सक्षन और अगर आप मेरे चैनल पर नए है और अभी तो आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज एनल को सब्सक्राइब पर लिजिए अपने फ्रेंट्स के साथ भी शेर किजिएगा और मेरे टेरीग्राम चैनल एंक्याम वेंचर्स में जुड़े रहिए मिलते हैं आप से अगले वीडिय में थैंक्यू बाइ बाइ